ओम शांति। सच्चित आनंद स्वरूप पिता, हम आत्माओं के अंदर भरी हुई खाद को निकालने के लिए हमें मन मना भव का मंत्र देते हैं और हमें लिबरेट कर वापस साथ ले जाने के लिए हमें रोज़ रोज़ नई पॉइंट्स सुनाते हैं। तो आज बाबा ने जो विशेष बातें कही वो इस प्रकार हैं। बाप बच्चों को क्या समझाते हैं? भक्ति मार्ग में तुमको दो बाप हैं, लौकिक और पारलौकिक। हे भारतवासी, तुम विश्व के मालिक थे, जबकि तुम्हारा आदि सनातन देवी देवता धर्म था। मैं तुम्हारा बेहद का बाप हूँ, तुमको बेहद का वर्षा देता हूँ 21 जन्मों के लिए। सूर्यवंशी चंद्रवंशी पवित्र धर्म स्थापन करता हूँ। तुम चौरासी जन्म कैसे लेते हो? तुम भारतवासियों ने मिनिमम एक और मैक्सिमम चौरासी जन्म लिए हैं। आत्मा एक स्टार है, आत्मा में ही खाद पड़ती है। बाप की महिमा, ऊंच ते ऊंच, सर्व का सदगति दाता, ज्ञान का सागर, सुख का सागर, पतित पावन, लिबरेटर, गाइड, दुख हर्ता सुख करता, सुप्रीम रूह, कालों का काल महाकाल, नॉलेजफुल, बीज रूप, सच्चित आनंद स्वरूप। कंट्रास्ट की बातें। लौकिक बाप से हद का वर्षा मिलता, पारलौकिक बाप से बेहद का। भारत सुख धाम था, अभी दुख धाम है। देवी देवता धर्म श्रेष्ठ थे, अभी धर्म भ्रष्ट हैं। देवी देवता कर्म श्रेष्ठ थे, अभी कर्म भ्रष्ट हैं। देवी देवता पावन थे, अभी पतित बने हैं। सदगति सतयुग को कहा जाता, दुर्गति कलयुग को कहा जाता। नरकवासी नरक में जन्म लेंगे, स्वर्गवासी स्वर्ग में जन्म लेंगे। सतयुग में हम सतो प्रधान थे, कलयुग में तमो प्रधान बने हैं। सतयुग में राम राज्य होता है, द्वापर में रावण राज्य। परमपिता परमात्मा है रचयिता, बाकी है उनकी रचना। बाप क्या कहते हैं? मैं कल्प के संगम युग पर आता हूँ, आकर तुमको शूद्र से ब्राह्मण बनाता हूँ, फिर सो देवता बनाता हूँ। कल्प कल्प तुम बच्चों को आकर सदगति देता हूँ, बच्चों के लिए सौगात लाता हूँ, तुमको स्वर्ग का मालिक बनाता हूँ। मुझे याद करो तो तुम्हारे सब विक्रम विनाश होंगे। आज से पांच हजार वर्ष पहले क्या था? भारत में प्योरिटी, पीस, प्रॉस्पेरिटी थी, हेल्थ वेल्थ दोनों थे। भारत स्वर्ग था, कोई और धर्म नहीं था, सिर्फ एक आदि सनातन देवी देवता धर्म था। बाप आकर क्या करते हैं? स्वर्ग की रचना रचते हैं, हमको स्वर्ग के लायक बनाते हैं, रूहों को आप समान बनाते हैं, काल पर जीत पहनाते हैं, हमको लिबरेट कर वापस ले जाते हैं।
धारणा क्या करनी है? आत्म अभिमानी बनने का पूरा पूरा पुरुषार्थ करना है। शिव बाबा से वर्षा लेने का पुरुषार्थ करना है। मामेकम याद करो, रूहानी यात्रा करनी और करानी है। काल पर जीत पाने के लिए बाप की शिक्षा को ध्यान से सुनना है। अपने को रूह समझ रूहों को ज्ञान देना है। आज मातेश्वरी जी के जो महावाक्य चले उनकी कुछ मुख्य बातें इस प्रकार हैं। मनुष्य जो भगवान को सर्वव्यापी मानते हैं उनसे क्या पूछना है? ईश्वर हाजिर होते हुए भी सृष्टि में इतना दुख क्यों? मनुष्य इतने कंगाल मोहताज क्यों? भगवान के हाजिर होते हुए दुनिया सुख स्वरूप होनी चाहिए या दुख स्वरूप? परमात्मा को पुकारने की दरकार क्यों? परमात्मा का साथ क्यों नहीं लिया? तो ये थी आज के मुरली की विशेष बातें। आज हम सारा ही दिन आत्माभिमानी बनने का अभ्यास करेंगे, माम एकम याद करेंगे, रूहानी यात्रा पर रहेंगे और रूह को देखकर रूह से बात करेंगे और रूहानी ज्ञान ही सबको बांटेंगे। ओम शांति।